जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel day today learning पर। दोस्तों आज हम लोग वैसा क्वेश्चन पेपर करेंगे जो ऐसे ही आपको एग्जाम SSC GD के एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए साथियों आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। साथियों यह जो है सुपर फास्ट रिवीजन है जो मात्र पाँच मिनट में टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे लोग। तो चलिए साथियों आज का क्वेश्चन देखते हैं। आज का क्वेश्चन है, सूर्योदय का देश किसे कहा जाता है? ऑप्शन है जापान, थाईलैंड, भारत, चीन। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा जापान को हम लोग सूर्योदय का देश कहा जाता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, किस भारत की सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन है होता है? तो साथियों भारत के सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति ऑप्शन है राष्ट्रपति, फील्ड मार्शल, जनरल या पीएम। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी राष्ट्रपति होता है सेनापति। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, चीन की चीन की दीवार की लंबाई कितनी होती है? तो साथियों इसका जो एग्जैक्ट आंसर जो होगा, इसका राइट आंसर होगा, इसका जो राइट आंसर होगा साथियों इक्कीस हजार एक सौ छियानवे किलोमीटर है। चीन की दीवार की लंबाई कितनी है? तो इक्कीस हजार एक सौ छियानवे किलोमीटर। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के अलावा कौन अन्य देश भी 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाता है? यानी हम लोग जब स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं यानी 15 अगस्त को, तो उस समय कौन सा देश भी मनाता है अपना स्वतंत्रता दिवस? ऑप्शन है मलेशिया, दक्षिण कोरिया, मंगोलिया या कजाकिस्तान। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी दक्षिण कोरिया। आइए साथियों अगला क्वेश्चन है, नेपाल स्थित पशुपतिनाथ जी का मंदिर किस नदी के किनारे बसा है? दोस्तों ऑप्शन है बागमती, सरस्वती, इंदुमती या गोमती। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी बागमती नदी पर बसा है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? ऑप्शन है ब्रह्मपुत्र, ह्वांग, यांगसी या गंगा। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी यांगसी जो है एशिया की सबसे लंबी नदी है। साथियों अगला क्वेश्चन है, प्रथम व्यक्ति जिसने पृथ्वी का चक्कर लगाया था। तो दोस्तों मैगलेन ऑप्शन में है मैगलेन, मोहम्मद अली जिन्ना, अब्दुल गफ्फार कहाँ और इलायत खां, लियाकत खां अली। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा मैगलेन यानी ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। मैगलेन ने जिसने पृथ्वी का पूरा चक्कर लगाया फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है साथियों, सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? ऑप्शन है महात्मा गांधी को या मोहम्मद अली जिन्ना को या अब्दुल गफ्फार को या लियाकत अली को। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा मोहम्मद अब्दुल गफ्फार यानी ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अब अब्दुल गफ्फार का पूरा नाम है खान अब्दुल गफ्फार खान। साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्वनाथ आनंद किस खेल से संबंध रखता है? ऑप्शन है दोस्तों बिलियर्ड्स, शतरंज, टेनिस या हॉकी। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी शतरंज से संबंधित है।
शांति निकेतन निम्न में से किससे जुड़ा है? महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर, अरविंद घोष और विनोबा भावे। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा, दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी रविन्द्रनाथ टैगोर से शांति निकेतन जुड़ा है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन शहनाई के लिए विश्व में प्रसिद्ध थे? क्वेश्चन है साथियों, निम्नलिखित में से कौन शहनाई के लिए विश्व में प्रसिद्ध थे? ऑप्शन है जाकिर हुसैन, दूसरा है पंडित रविशंकर और तीसरा है पंडित शिव कुमार शर्मा या बिस्मिल्लाह खां। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा बिस्मिल्लाह खां, जो शहनाई के लिए प्रसिद्ध है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिरजू महाराज का नाम किस लिए जाना जाता है? ऑप्शन है मणिपुरी नृत्य, उड़ीसा नृत्य, कथक नृत्य या भांगड़ा। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कथक नृत्य के लिए बिरजू महाराज के नाम से जाना जाता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, पहला विश्व क्रिकेट कप कप कब शुरू हुआ? यानी वर्ल्ड कप सबसे पहले कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर या उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ पचहत्तर यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, दिलीप ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट या टेनिस। साथियों इसका जो राइट आंसर होगा दिलीप कप क्रिकेट से संबंधित है यानी ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? साथियों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी रणजी ट्रॉफी भी क्रिकेट से संबंधित है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बल का एसआई मात्रक नहीं है। यानी दोस्तों इसमें से बल का एसआई मात्रक नहीं है। ऑप्शन है पाउंड, डाइन, जूल और न्यूटन। तो दोस्तों इसमें जो डाइन होता है, जूल होता है और न्यूटन होता है, ये सारी के सारी बल का एसआई मात्रक है, लेकिन पाउंड बल का एसआई मात्रक नहीं है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, कार्य का एसआई मात्रक क्या होता है? ऑप्शन में है न्यूटन, बी में है मीटर प्रति सेकेंड और सी में है वाट और न्यूटन मीटर। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा मीटर प्रति सेकंड, यानी कार्य का ऐसा मात्रक क्या होता है? मीटर प्रति सेकंड। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, एक झील की सतह का पानी जमने वाला हो तो उसकी तली में पानी का तापमान होगा। एक झील की सतह का पानी जमने वाला हो तो उस तली में पानी का तापमान कितना होगा? ऑप्शन है जीरो डिग्री सेल्सियस, चार डिग्री सेल्सियस, तीन डिग्री सेल्सियस या माइनस तीन डिग्री सेल्सियस। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी चार डिग्री सेल्सियस होता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, भूकंप के समय कौन सी तरंग उत्पन्न होती है? ऑप्शन श्राव्य तरंग, पराश्रव्य तरंग, दोनों या नन। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा दोनों, यानी भूकंप के समय पराश्रव्य और आश्रव्य तरंग दोनों उत्पन्न होती है। साथियों हम लोग भूकंप साथियों भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल से मापा जाता है। चलिए साथियों अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन क्या है? इलेक्ट्रॉन क्या है दोस्तों? ऑप्शन है अल्फा कण, बीटा कण, हाइड्रोजन आयन या पो, पोजिट्रॉन। तो साथियों इसका जो राइट आंसर होगा इलेक्ट्रॉन एक अल्फा कण है। तो आशा करता हूं दोस्तों आप सभी को बहुत ही आनंद आया, आया होगा इस सेट मार्क को। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद। और साथियों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कीजिए। तो जय हिंद, जय भारत।